जय हिंद दोस्तों, इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आप सभी के लिए एक नई भर्ती लेकर आगे हैं जो कि Indian bank security guard भर्ती 2022 का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। दोस्तों, अगर आप भी इसमें अपना फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, पूरा प्रोसेस जानना चाहते हैं, आपका फॉर्म कब से कब तक अप्लाई होगा, कौन सा लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कितने पोस्टों की संख्या है, क्या क्वालिफिकेशन है, एज लिमिट क्या रखा गया है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सब कुछ जानने के लिए वीडियो में बने रहे और वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि यहाँ पर जो भी जानकारी आपको दी जाती है सही और सटीक बहुत कम समय में। दोस्तों चलिए बिना देर किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में सब कुछ जानते हैं। देखिए, यही नोटिस जारी किया गया है जो कि इंडियन बैंक द्वारा सुरक्षा गार्ड के लिए, जिसमें आपको 202 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको यह बताना चाहता हूं कि इसमें कौन सा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जो एक्स मैन सर्विस है, यानी आर्मी, एयरफोर्स, नेवी से रिटायरमेंट जवान ही, यानी भूतपूर्व सैनिक ही अप्लाई कर सकते हैं। उन्हीं लोगों के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है जो कि 23 फरवरी 2022 से लेकर 9 मार्च 2022 तक अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों देख लीजिए, यहाँ पर कोई फेक वीडियो नहीं है, आज ही का यह नोटिस है जो कि 20 फरवरी 2022। चलिए जानते हैं इसमें क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है, एज लिमिट क्या रहने वाला है, सब कुछ जानते हैं। दोस्तों एज लिमिट की बात की जाए तो आपके पास 18 वर्ष से 26 वर्ष एज होना चाहिए। अगर आप रिटायरमेंट है तो यहाँ पर देखिए सब कुछ आपका एज लिमिट दिया गया है। 18 वर्ष से आपको 45 बरस, 18 बरस से 50 बरस, 18 बरस से आपको 48 बरस, आपका जैसा सेवा है उसके अनुसार यहाँ पर एज निर्धारित किया गया है। तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा जो भी आपका कैटेगरी है, क्योंकि यहाँ पर दिया गया है आपका रैंक क्या है उसके अनुसार यहाँ पर आपका जन्म तिथि यानी डेट ऑफ बर्थ दिया गया है। दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका कौन कौन सा डॉक्यूमेंट इसमें और क्या क्वालिफिकेशन है यहाँ पर दिया गया है, जो कि सेना, नौसेना, वायुसेना, भूतपूर्व सैनिक होना चाहिए अप्लाई करने के लिए। और आपके पास मैट्रिक यानी 10वीं कक्षा पास होना चाहिए, उत्तीर्ण होना चाहिए, वह कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीदवार को अस्थायी भाषा बोलने और पढ़ने लिखने में सक्षम होना चाहिए जहां के आप पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, क्योंकि यह ऑल इंडिया में अप्लाई होता है तो वहां के भाषा का ज्ञान होना चाहिए, यानी अस्थायी भाषा के आपके पास ज्ञान होना चाहिए। यहाँ पर आपको चरित्र यानी करेक्टर कैसा होना चाहिए यहाँ पर दिया गया है। कम से कम आपको मोटर वाहन और ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए, यहाँ पर दिया गया है। आपको सब कुछ यहाँ पर प्रॉपर जानकारी दिया गया है। सुरक्षा गार्ड कार्य के लिए शारीरिक रूप से स्वच्छ होना चाहिए, यानी अभी आपका फिटनेस बरकरार होना चाहिए, वही कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर वेतन भी दिया गया है कि जो आपको मिलने वाला है, तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको यहाँ पर सिलेक्शन कैसे होगा, चयन कैसे होगा, यहाँ पर देखिए आपको इसमें एग्जाम भी होने वाला है जो कि 60 नंबर का एग्जाम होगा। आपको समान ज्ञान, सरल अंक गणित यानी मैथ, आपका रीजनिंग मिलाकर 20 नंबर का होगा। अधिकतम अंक आपको 10 नंबर, 30 मिनट का आपका समय दिया जाएगा। यहाँ से सामान बैंक के बारे में यानी कैसे आपको रख रखाव यानी आपको सुरक्षा के बारे में कुछ इसमें दस नंबर बीस नंबर का एग्जाम होगा जो कि 10 नंबर क्वालिफाई के लिए रखा गया है। सुरक्षा पहलू का ज्ञान, वही आपको सुरक्षा पहलू के ज्ञान होना चाहिए, यानी बाहरी सुरक्षा, आपको अंदर का सुरक्षा कैसे करना है, सब कुछ का ज्ञान होना चाहिए। अगर आप फौज में काम किए हैं तो आपके साम साथ यह तो सब कुछ हुआ होगा जो कि आपके प्रॉपर जानकारी होगा। यहाँ पर दोस्तों आपका फिजिकल भी रखा गया है, देख लीजिए यहाँ पर प्रॉपर जानकारी आपको फिजिकल भी रखा गया है। तो आप एक बार इसका लिंक दे दिया हूँ, आप पढ़ लीजिएगा और जानकारी प्राप्त कर लीजिएगा। उसके बाद आपको फिजिकल और रिटर्न के बाद आपको मेरिट तैयार किया जाता है। यहाँ पर देख लीजिए, कोई फेक वीडियो नहीं है, यहाँ पर उसी के आधार पर इसमें सिलेक्शन होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रॉपर दे दिया हूँ। दोस्तों वीडियो लंबा हो रहा है, इसके कारण वीडियो को यहीं एंड करते हैं। जैसे इसका प्रॉपर जानकारी और चाहिए तो आप कमेंट करके हमसे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगला वीडियो में मिलते हैं किसी खास जॉब अपडेट लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।